हेलो डियर फ्यूचर ऑफिसर, स्वागत है आप सभी का ONLYIAS में। और यहाँ हम रिवीजन करेंगे Current Affairs का एमसीक्यूज़ के थ्रू। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि ONLYIAS की तरफ से कुछ नए प्रोग्राम्स शुरू हो रहे हैं 31 तारीख से, 31 मई से। तो उसी को ध्यान में रखते हुए 5 दिनों के लिए ये फ्री ट्रायल के लिए चलाया गया है। तो जो भी विद्यार्थी जुड़ना चाहते हैं वो जुड़ सकते हैं और 5 दिनों तक इनको यूज़ कर सकते हैं। आपको सबसे पहले जाना होगा D P P dot only I S dot in पे। उसके बाद जाने के बाद वहाँ पे आपको जो भी कोर्स सिलेक्ट करना हो, आप डी पी पी यानी कि Prelims वाला, डी एम पी यानी कि मेंस वाला, I D M P मतलब मेंस और Prelims दोनों इंटीग्रेटेड है, उस पर आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद अगर आपने अभी तक साइन अप नहीं किया है तो आप अपना अकाउंट बना सकते हैं। अगर आप ऑलरेडी कर चुके हैं तो वहाँ पे लॉगिन करिए। लॉगिन करने के बाद आप लर्न सेक्शन में जाइए और लर्न सेक्शन के बाद में आएगा आपको टेस्ट योरसेल्फ। तो इसमें सारे ही कोर्सेस अवेलेबल हैं। डीपीपी का यूज़ भी कर सकते हैं आप Prelims के लिए, और मेंस के लिए डीएमपी है और आईडीएमपी है इंटीग्रेटेड। इसका ऑलरेडी शेड्यूल बना हुआ है, 26 तारीख को, 27 तारीख को हो चुका है, 28, 29, 30 तारीख ये चालू है। तो आप शेड्यूल देख सकते हैं। 28 तारीख को होगा Indian constitution, fundamental right, DPSP, ये सारी चीज़ें। 29 को Niti Aayog, council of minister, 30 को पंचायत सिस्टम, और फिर अपना जो मेंस का आंसर राइटिंग वाला है उसमें 26, 27, 28, 29, 30। तो 28 को है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, 29 को है सोशल जस्टिस, हंगर, ये सब, और 30 तारीख को है एथिक्स में fund foundational values of the civil services. तो ये सारी चीज़ें हैं। अगर फिर भी आपको कोई इश्यू रहता है, तो आपको कोई डाउट रहता है, तो एक नंबर है seven double zero seven nine three one nine one two, इस पर कॉल करके भी आप संपर्क कर सकते हैं। पहला हमारा सवाल देखते हैं, इंडियन नेशनल कांग्रेस के बारे में दिया हुआ है। आ, पहले सवाल के अंदर दिया है कि जब स्वदेशी मूवमेंट का प्रोक्लेमेशन किया गया उस वक्त गोपाल कृष्णा गोखले जी प्रेसिडेंट हुआ करते थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के। दूसरे में दिया हुआ है 1905 तक आईएनसी का कोई भी प्रेसिडेंट मुस्लिम नहीं था। तीसरा बोला है कि आईएनसी का प्रेसिडेंट वो ही व्यक्ति हो सकता था जो उस रीजन का ना हो जहां पे कांग्रेस का सेशन हो रहा हो। ठीक है, देखिए अगर आप तीसरे के ओर जाते हो तो आपको एक बहुत फेमस सी बात पता होगी कि रास बिहारी घोष और हमारे जो बाल गंगाधर तिलक हैं उनके बीच में, उनके सपोर्टर्स के बीच में इसी चीज़ को लेकर डिस्प्यूट हो गया कि प्रेसिडेंट कौन बनेंगे। तो तीसरा स्टेटमेंट आप देख सकते हो कि ये बिल्कुल ठीक है कि प्रेसिडेंट वही बनेगा जो उस रीजन का नहीं है, ठीक है, आउटसाइडर। तो तीसरा हमारा करेक्ट है। दूसरा अगर हम देखें तो गलत हो जाता है क्योंकि बदरुद्दीन तैयब जी जो हैं वो बन चुके थे।
और 1905 के अंदर स्वदेशी का प्रोक्लामेशन किया गया, यानी कि स्वदेशी की औपचारिक रूप से घोषणा की गई। उस वक्त गोपाल कृष्णा गोखले जी कांग्रेस के प्रेसिडेंट हुआ करते थे। ऑप्शन नंबर ए सही हो गया, वन एंड टू हमें करेक्ट पूछा है। तो तीसरा हमारा करेक्ट है और दूसरा हमारा गलत है, क्योंकि अठारह सौ सत्तासी के अंदर मद्रास में जब सेशन होता है तो बदरुद्दीन तैयब जी ऐसे पहले मुस्लिम व्यक्ति हैं जो कि आईएनसी के प्रेसिडेंट रहे हैं। 2015 के अंदर एक सवाल आया था यही कांग्रेस के प्रेसिडेंट से रिलेटेड, उसमें पहले स्टेटमेंट में दिया था कि जॉर्ज यूल पहले इंग्लिश प्रेसिडेंट थे। दूसरा बोला था कि भारत के जो सैयद बदरुद्दीन तैयब जी है वो कांग्रेस के पहले मुस्लिम प्रेसिडेंट थे। हिंदी में आप यहाँ देख पाओगे, तो यहाँ पिक्चर के माध्यम से देख सकते हो, राइट साइड में ये सैयद बदरुद्दीन तैयब जी है। और 1905 के अंदर जब बनारस यानी कि वाराणसी के अंदर जब सेशन हुआ तो उस समय स्वदेशी की औपचारिक रूप से घोषणा, फॉर्मल प्रोक्लेमेशन किया गया था। क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं, स्वदेशी मूवमेंट के बारे में कौन-कौन से रीजन थे वो हमें बताने हैं। देखिए पहले मैं बोला है कि हमारे जो इंडियन लोग थे उनको अवेयरनेस इंक्रीज होने लग गई थी हमारी इंडियन जनता के अंदर कि ब्रिटिश लोग हमारी जो है वो ड्रेन ऑफ वेल्थ कर रहे हैं, मतलब हमारे यहाँ से पैसा जो है वो लेके जा रहे हैं और अपने देश में ले जा रहे हैं, ठीक है। दूसरा ये कि जो भी फंड अवेलेबल था उसको रेलवे और पुलिस पे लगा रहे थे, यूज़ कर रहे थे, एजुकेशन और फेमाइन पे कोई ज़्यादा ध्यान नहीं दिया गया, ठीक है। तीसरा है कि इंडियन यूनिवर्सिटी कमीशन एक्ट 1904 बना और कलपत-, कलकत्ता कॉरपोरेशन एक्ट 1899। तो देखिए ये सारे के सारे ही जो हैं रीज़न थे स्वदेशी मूवमेंट के, ऑल ऑफ द अबव हो जाएगा। पहला यहाँ पे आप इंग्लिश में देख सकते हो इसको, एक्सप्लेनेशन को हिंदी में आप यहाँ देख सकते हो। देखिए ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी के जो, उम, एक सबसे बड़े जो प्रचारक माने जाते हैं, सबसे बड़े जो सपोर्टर माने जाते हैं दादा भाई नौरोजी, उनका बोलना था कि अंग्रेज़ लोग यहाँ से, आ, पैसे लेके जा रहे हैं, हमारी जो वेल्थ है उसको अपने देश में लेके जा रहे हैं और हमारा भारत गरीब नहीं है, ये गरीब सिर्फ अंग्रेज़ों की वजह से है। अगर अंग्रेज़ हमारे देश से चले जाते हैं और हमारे यहाँ पे जो, जो डोमेस्टिक कैपिटलिस्ट हैं उनको अगर हम एनकरेज करते हैं तो डेफिनेटली हमें जो है वो, आ, हमारी जो Indian Economy है बूस्ट करेगी। देखिए स-, ये सर थॉमस रेले एक्ट बना था, आ, इन ये 1904, 1904 के अंदर इनको, आ, जिम्मेदारी दी गई थी कि आप यूनिवर्सिटी से रिलेटेड एक रिपोर्ट बनाइए। तो इन्होंने बोला था कि भाई जो यूनिवर्सिटीज़ हैं they are the factories of sedition, वो देशद्रोह करवा रही हैं। तो 1904 में जब रेले कमीशन की रिपोर्ट आई उसके बाद जो हमारी यूनिवर्सिटीज़ हैं उनको बहुत ज़्यादा उनके ऊपर जो है वो स्ट्रिक्ट कंट्रोल हो गया। जहाँ तक रेलवे की बात है तो रेलवे की वजह से अंग्रेज़ों को फ़ायदा ये हुआ कि जो हिंटरलैंड्स थे, हमारे जो गांव वगैरह थे या दूर दराज के जो इलाके थे जहाँ पे रॉ मटेरियल है, कच्चा माल है, बाकी अदर रिसोर्सेज हैं, तो अंग्रेज़ों को वो कनेक्टिविटी बहुत बेटर मिल गई। और जहाँ तक बात है ये कलकत्ता कॉरपोरेशन एक्ट की, तो इससे ये हुआ कलकत्ता कॉरपोरेशन एक्ट में जब इलेक्शन हुए तो इलेक्टेड जो मेंबर्स थे उनकी नंबर जो है वो रिड्यूस कर दिया गया और ऑफिशियल जो मेंबर्स हैं उनको इंक्रीज़ कर दिया गया। तो ये चारों ही हमारे पास रीज़न अवेलेबल हैं स्वदेशी मूवमेंट के। और फाइनली जो स्वदेशी मूवमेंट के अंदर जो एकदम एंड मूवमेंट पे आता है वो आता है बंगाल का पार्टीशन होता है। एक तरफ ईस्ट बंगाल बन जाता है और दूसरी तरफ हमारा जो है वो सिर्फ बंगाल, जिसके अंदर बिहार और उड़ीसा भी इंक्लूड रहते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन दिया हुआ है कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के बनने के पीछे कौन-कौन से रीज़न हैं। पहला रीज़न तो ये है कि ब्रिटिश गवर्नमेंट ऐसे लोगों को सपोर्ट करती थी जो कि एजुकेटेड थे, जो एलीट थे, जो कि ब्रिटिश कल्चर को सपोर्ट करते थे, या एक तरीके से हम बोलें तो वो ब्रिटिश लोगों की हाँ में हाँ मिलाते थे। दूसरा ये है कि ब्रिटिश लोग जो हैं वो चाहते थे कि भाई एक कोई सेफ्टी वाल हो जाए कि भाई ये जो लोग हैं जो हमारा अपोज कर रहे हैं इनको कोई प्लेटफॉर्म मिल जाए जहाँ पे ये अपनी बातें कर ले, अपनी स्पीच दे ले और अपना गुस्सा जो है, एंगर जो है उसको शांत कर ले। तीसरा है कि ब्रिटिश गवर्नमेंट चाहती थी कि एडमिनिस्ट्रेटिव और पॉलिटिकल पावर जो है इंडियंस के हाथों में दिया जाए और एक कांग्रेस जैसी एक ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू दिया जाए। देखो इस क्वेश्चन को हम अगर तीसरा स्टेटमेंट देखें तो बिल्कुल गलत है, क्योंकि अंग्रेज़ों के मन में कभी ये था ही नहीं, ये बात कभी थी नहीं कि हम भारतीयों के हाथ में किसी भी तरीके से कोई भी पावर दें या ऐसा कुछ दें। अगर तीसरा स्टेटमेंट हम कैंसिल आउट कर देते हैं तो हमारे पास सिर्फ ऑप्शन ये बचता है, कौन सा बचता है हमारे पास, ऑप्शन नंबर बचता है बी, यानी कि वन एंड टू। तो ब्रिटिश लोग क्या कर रहे थे, ऐसे लोगों को सपोर्ट कर रहे थे जो उनके सपोर्ट में थे, जैसे कि बड़े-बड़े ज़मींदार हो गए या कुछ मर्चेंट्स, व्यापारी, ये सब लोग थे। और बाकी सेफ्टी वाल की जो थ्योरी है वो भी बिल्कुल सही है कि ब्रिटिश लोग जो हैं वो एक ऐसा, वो उनके उनके मन में यह था कि कांग्रेस जो है वो एज ए प्लेटफॉर्म काम करेगी <clears throat> और हम ऐसे जो भी लीडर हैं जो कि डिसकंटेंट हैं, जिनको कोई भी गुस्सा है अंग्रेज सरकार के खिलाफ, वो इस प्लेटफॉर्म पे उतार सकते हैं वो गुस्सा। यहाँ पे आप हिंदी में देख पाओगे। और ये कांग्रेस का वो पहले सेशन की फ़ोटो है जो हुई थी, लगभग 72 डेलीगेट्स ने इसमें हिस्सा लिया था। क्वेश्चन नंबर चार, नाइनटीन नाइनटीन नाइनटी स्ट्रेटजी है, ये किससे रिलेटेड है, कौन से डिजीज़ से है? तो ये एड्स से रिलेटेड है। बहुत इजी सा ये क्वेश्चन है, इंग्लिश में आप यहाँ देख पाओगे और हिंदी में यहाँ देख पाओगे। देखिए नाइनटीन नाइनटीन नाइनटी क्यों बोला गया है, ये नाइनटीन नाइनटीन नाइनटी इसलिए बोला गया है कि ओवरऑल जितने भी लोग एड्स से इन्फेक्टेड है उनमें से 90 परसेंट लोगों को हमें आइडेंटिफाई करना है। अब जिन लोगों को हम आइडेंटिफाई कर चुके हैं उनमें से 90 परसेंट लोगों को हमें एचआईवी का ट्रीटमेंट हमें देना है, ठीक है।
फिर तीसरा 90 किस लिए आता है कि जो जिन 90 परसेंट लोगों को हम ट्रीटमेंट दे रहे हैं उनमें से भी जो 90 परसेंट लोग हैं उनका जो वायरल लोड है हम कम करेंगे और उनकी जो इम्यूनिटी जो वीक हो चुकी है उसको हम स्ट्रॉन्ग करने में मदद करेंगे। तो ये 90 90 90 टारगेट आप देख सकते हो। क्वेश्चन नंबर पाँच दिया हुआ एक रिपोर्ट के बारे में कि ग्लोबल क्लाइमेट रिपोर्ट किसके द्वारा रिलीज़ की जाती है। तो बहुत आसान सा क्वेश्चन है, ये रिलीज़ की जाती है वर्ल्ड मीटरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन डब्ल्यूएमओ के द्वारा। इंग्लिश में आप यहाँ देख पाओगे, हिंदी में आप यहाँ देख पाओगे, और ये कुछ रिपोर्ट है। देखो, जब भी हम इस तरीके के क्वेश्चन पूछते हैं तो या तो हो सकता है कि हमें इस रिपोर्ट को डायरेक्टली ही एग्जाम में आ जाए कि भाई इस तरीके की रिपोर्ट को कौन रिलीज़ करता है, नहीं आएगा तो हो सकता है कि हमें डब्ल्यूएमओ के बारे में पूछ ले। तो डब्ल्यूएमओ जो है वो एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, इसमें गवर्नमेंट गवर्नमेंट जो है वो कोऑर्डिनेट करती है, कोऑपरेट करती है। 1950 के अंदर डब्ल्यूएमओ कन्वेंशन लागू होता है और ये यूनाइटेड नेशन की एक स्पेशल एजेंसी है। इस बात पे आप फोकस ज़रूर करना कि यूएन की एक स्पेशल एजेंसी है और इसके पास जिम्मेदारियां क्या-क्या हैं। मीटरोलॉजी की इसके पास जिम्मेदारियां हैं, वेदर और क्लाइमेट की, जलवायु और मौसम की, हाइड्रोलॉजी से भी रिलेटेड, वाटर से जो रिलेटेड है उसकी भी जिम्मेदारी है, और जियोफिजिकल साइंसेस से भी रिलेटेड इसके पास जिम्मेदारी है। तो इतना अपने को बेसिक आइडिया होना चाहिए। अपना जो प्रीवियस सेशन था उसमें था कि भाई इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस को किसने ऑर्गेनाइज करवाया, तो आनंद मोहन बोस और सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने ऑर्गेनाइज करवाया। तो एक तरीके से हम बोल सकते हैं कि इंडियन जो नेशनल कॉन्फ्रेंस है वो इंडियन नेशनल कांग्रेस की आईएनसी की एक प्रीडिसेसर ऑर्गेनाइजेशन है, और बाद में आईएनसी आगे जाके क्या होता है कि कांग्रेस के अंदर मर्ज हो जाती है। आज आपको बताना है कि कांग्रेस की पहली इंडियन वीमन प्रेसिडेंट कौन है, कांग्रेस की पहली महिला भारतीय प्रेसिडेंट अध्यक्ष कौन थी, ठीक है, ये आपको बताना है। बाकी आज आपका कैसा रहा परफॉर्मेंस आप ज़रूर बताइएगा। इन वीडियोस को आप अपने साथी बंधुओं के साथ शेयर भी कर सकते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसका बेनिफिट मिले। ONLYIAS से जुड़े रहने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन।